नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Kriti Singh और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel law easy notes. Law को समझना हो गया है इजी। दोस्तों, यहाँ पर हम आपको law को आसान भाषा में समझाने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे भी आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे दमदूपत के सिद्धांत की। इसे इंग्लिश भाषा में Doctrine of Damdupat कहा जाता है। दोस्तों, दमदूपत का सिद्धांत हिंदू ऋण विधि की शाखा है। दमदूपत के सिद्धांत के अनुसार किसी एक समय साहूकार मूलधन से अधिक ब्याज की रकम वसूल नहीं कर सकता है। लेकिन दोस्तों, इसका अर्थ यह नहीं है कि ब्याज की जो रकम होगी वह मूलधन से अधिक नहीं हो सकती है। दोस्तों, इस नियम के अनुसार यदि ऋण की कुछ भाग पहले ही दे दिया गया हो तो जो अदा की हुई रकम है वह मूल रकम से घटाकर शेष बची हुई रकम को वसूलते हैं। उदाहरण के लिए मान लीजिए दोस्तों, आ ने बा को एक हज़ार रुपये दिए और कुछ समय बाद उस एक हज़ार रुपये पर ग्यारह सौ रुपये ब्याज का हो गया है। तो ऐसी स्थिति में यदि आ बा से रुपए वसूल करने आता है तो वह दो हज़ार रुपये से ज़्यादा वसूल नहीं कर सकता है, क्योंकि दोस्तों मूलधन जो है वह हज़ार रुपये है और ब्याज का ग्यारह सौ रुपये है। तो ब्याज की रकम मूलधन से ज़्यादा नहीं वसूल कर सकते एक समय पर, इसलिए वह एक बार में दो हज़ार रुपये ही वसूल कर सकता है। यदि बा आ को पाँच सौ रुपये पहले ही दे देता है तो इस स्थिति में आ बा से हज़ार रुपये मूलधन के और छः सौ रुपये जो बचे हुए हैं ब्याज के, वह दोनों एक साथ वसूल कर सकता है, क्योंकि दोस्तों एक समय पर ब्याज मूलधन से अधिक वसूल नहीं किया जा सकता है। दोस्तों, दमदूपत के सिद्धांत के द्वारा ब्याज की वसूली पर प्रतिबंध इसलिए लगाया गया है क्योंकि हिंदू विधि में कोई ऐसा प्रतिबंध नहीं था जिसके अनुसार एक विशेष समय के बाद ऋण वसूल ना किया जाए। दोस्तों, यहाँ पर ऋण का मतलब कर्ज से है। दोस्तों, बहुत समय पहले जब कोई व्यक्ति साहूकार से या किसी व्यक्ति से कर्ज लेता था तो वह किसी निश्चित सीमा तक उसे चुका नहीं पाता था और धीरे धीरे जो ब्याज की रकम होती थी वह कर्ज में ली हुई रकम से दोगुनी, तीन गुनी, चार गुनी तक ज़्यादा बढ़ जाती थी। और जब साहूकार उस रकम को वसूलने जाता था तो वह उस व्यक्ति का सब कुछ छीन लेता था। इसीलिए यह नियम बनाया गया कि कोई भी व्यक्ति एक समय पर मूलधन से अधिक ब्याज को वसूल नहीं कर सकता है। दोस्तों, यह नियम न केवल असुरक्षित कर्जों पर लागू होता है, बल्कि चल संपत्ति को गिरवी रखकर या अचल संपत्ति को गिरवी रखकर सुरक्षित किए गए कर्जों पर भी लागू होता है। दोस्तों, चल संपत्ति वह होती है जिस को एक जगह से दूसरे जगह पर आसानी से ले जाया जा सके और अचल संपत्ति वह होती है जो ज़मीन से जुड़ी होती है, जैसे कि मकान, जिसे एक जगह से दूसरे जगह पर नहीं ले जाया जा सकता है और जो ज़मीन से जुड़ा हुआ होता है। दोस्तों, दमदूपत के सिद्धांत के नियम के पीछे कारण यह है कि प्राचीन हिंदू कानून ऋण की वसूली के लिए किसी भी सीमा के नियम को मान्यता नहीं देता था। प्रत्येक कर्ज जो वैध था, देनदारों पर बाध्यकारी था, भले ही देनदारी के बाद कितना भी समय बीत गया हो। इसलिए ऋणदाता द्वारा वसूल की जा सकने वाली ब्याज की राशि पर प्रतिबंध लगाना उचित समझा गया और यह वास्तव में ऐसा प्रतिबंध है जो दमदूपत के नियम द्वारा लगाया गया है। दोस्तों, यह था दमदूपत के सिद्धांत से संबंधित कुछ जानकारी। I hope दोस्तों कि आपको यह जानकारी समझ में आ गई होगी और आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए और लॉ को आसान भाषा में समझने के लिए आप हमारे YouTube channel law easy notes को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएँ कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।